संधर्ष ही है जीवन का पदाना नेरा शक बदली चारो होर से धिर के आ जाए बायूस गरीबी का अभेरा घोर चा जाए तो शिक्षा आगे तुन दिल जब निकल के आता है सभी अंधकार दूर करके प्रकाच लाता है पर पाता है वही जिसने राज ये जाना संधर्ष ही है जीवन का पदाना जै भारत जै महिला शक्ति जै बारत जै महिला शक्ति मुझे आप सबको देखकर बहुत खुशी हो रही है कि अब आप लोग अंगूठा चाप नहीं बलकि पड लिखकर अपने पैरों पर खड़ी हो गई है पर जाने से पहले मैं एक बात पूछना चाहूंगी आपने बड़ी लगन से मेहनत की है तो क्या फर्क महसूस किया क्या कोई बदलाव नजर आ रहा है आपको बहुत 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 बहन जी बहन जी मेरे बच्चे को अब मैं ही पढ़ाती हूँ सारे अक्षर मेरी मंदी को मैंने ही सिखाए है मैं मांती हूँ कि अगर आउरत पड़ी होती है तो उसका असर घर परिवार पर पढ़ता है आपने जो फर्क महसूस किया वो फरक आप मुझे बताएं, बलकि मुझे ही नहीं, अपनी आसपास की सारी बहनों को बताएं, ताकि वो प्रोड शिक्षा केंदर को मंदिर समझती हुई यहां आएं, पर ज़्यादा से ज़्यादा लाब उठाएं, आप बताओ रेखा, आपने क्या फरक महसूस किया? सच कहूं बहन जी, अब मेरे पती की तनख्वा को लिखने लगी हूँ, जो वो लाते हैं, उन्हें में अलग-अलग डिबो में रखती हूँ, जैसे दाल, चीनी, चावल, आरे, यह तो बहुत बढ़िया है, पहले आप सारा बज़ट बना लेती हैं, बाद में पूरे खर्चा करती हैं, बहन जी, ये बज़ट वजट तुमें कुछ नहीं जानती, हाँ इतना लिख लेती हूँ, कि अब मुझे उदार नहीं लेना पड़ीगा, आप बताओ, उशा, आपने क्या फर्क मैसूस किया, बहन जी, मेरा मरा सत्तर रुपे रोज के इसाफ से कमाता है, कभी वो आपको 30 के महीने का पर 30 के महीने का अलपता चल गया, ये देखो बहन जी, मेहन इने 30 के नीचे उगतिस के उपर आपने यही तो समझाये था, जनुरी, फर्वरी, मार्च, कुंती, आप बताओ, आपने गया फर्क मैसूस किया, बहन जी, मैं चाहती हूँ कि, हाँ, हाँ, क् इसमें शर्माने की क्या बात है? मैं तो चाहती हूँ कि मैं भी आपकी तरह खुब पढ़ूं खुब पढ़ूं और मास्टर में बनकर दूसरों को पढ़ाऊं मैं इसमें हसने की क्या बात है? आरे मैं तो खुद चाहती हूँ आप सब लोग यहां आएं पढ़े और इसको फर्क महसूस करें अपनी आसपास की बहनों को भी इसको फर्क समझाएं और पढ़ाएं अब सब कुछ इने ही बाट दोगी या हमारे लिए भी छोड़ोगी अरे अरे रादा बहन आओ आखिर हमारी याद आ ही गई आपको आप से मिलने की इच्छा तो कई दिनों से थी आज नीरु के यहां से लोट रही थी सोचा आप से भी मिलती चलो बहुत-बहुत महरभानी आप अपने आप में मस्त हैं अच्छा आप क्या कारिक्रम है यहीं रुकना है या घर चलोगी नहीं भी पढ़ाई तो खतम होई चुकी है बस यूहीं बाते चल रही थी हाँ वो तो मैं भी सुन रही थी अच्छा बहनो अब सब चलो अब कर देखोंगी कितनी ओरतों को ला ही लड़की जिसका पती उसे दूसरों के हाथों बेचना चाहता था लेकिन आपने उसे पढ़ाया लिखाया था आपने उसका घरी नहीं बसाया बलकि उसके पती को सही रहा भी दिखाई अरे भाई पहले घर चलो चाइवाई पीएंगे अराम करेंगे तब कहानी भी सुना रही थी ठक गई होंगी चलिए पहले घरी चले अरे नई भी में ठकी वकी नहीं घर का नाम आया और चाहिए याद आगई वैसे एक बात बताओं क्या मुझे पढ़ाना बहुत ही अच्छा लगता है मैं चाहती हूँ भारत के परतेक महिला पड़े लिखी हो अच्छा और समय की मांग भी है राधा ये तो तुम जानती ही हो शिक्षे समाज ही सशक्त राष्टर का निर्मान कर सकता है हाप तो भाद बड़ी बड़ी बाते कहां बच्पन में ये बाते तुमारे से अच्छा ठीक है चलो अब घर चले प्याले चलो चलो ले आई चाय है हाँ मैंने सोचा अपने हाथ किया तुझे चाय पिला ही तूँ अरे राधा इन नमकीन तो ले पताया मैंने अपने हाथ से बनाई है अच्छा और खाकर बता कैसी बनी हम्म बहुत ही बढ़िया है लेकिन तुम्हें ये सब बनाने का समय कब मिलता है सुबह तो तुम स्कूल चली जाती हो और इसके बाद तुम्हारा प्रोड शिक्षा केंद्र इसके बाद ये खाना वाकरा बनाना अरे राधा मुझे तो ये बहुत अच्छा लगता है घर के काम में फिर गोरी भी तो मेरी बहुत मदद करती है वो छोटी सी बच्ची जो कई सालों से तुम्हारे साथ रह रही है वही ना हाँ राधा वही बच्ची जब वो मेरे पास आई थी तो अंगूठा चाप थी और इस साल उसमें दस्वी की परिक्षा देनी है वो अंगूठा चाप लड़के दस्वी के परिक्षा देगे कमाल है राधा ये तो तु जानती है मिहनत उत्सा और लगन पत्थरों में भी र अच्छी लेकर आई हूं मैं सा करती हूं जल्दी खाना बनालती हूं आज रात को आपसे गनिज्यों पढ़नी है अच्छा तो आप रात में भी क्लास चलाती है राधा विद्यादान महारदान है विद्यादान में कुछ खर्चा तो होता नहीं बलकि हमारा भंदार और भर आजाओ आरे रेनु आज अचानक किस याने कामन बना लिया बस यूँँ ही आपसे मिलने को जी किया वैसे भी इने शेहर में कुछ काम था तो सोच आपसे भी मिलते चले आप तो वैसे भी मेरी मा की तरह है न एक माने जननत दिया और दूसरी मान जो बीट गया उसे यार न तुम्हें फुरसत से बनाया है कहा रहती हो जी बस यहीं से 30-40 किलो मीटर दूर बुलन चेहर है न अच्छा के पास में बंदीरा में हरते हैं अच्छा अच्छा क्या करते हो वहां पर जी वो छोटा सा कजबा है मैं तो बच्छों को पढ़ाती हूं अच्छा बहुत अच् प्रश्चा करते हैं अरे हां राजन तुमसे तो पूछना भूली गई तुम सुना कैसा चल रहा है एक जी जैसा अभी रेरु ने कहा एक पेंटिंगे ठेकेदार के हां काम करता हूं अब दो से तीन हजार वी बहुना कमा लेता हूं और काम करने के लिए शहर जाना पड़त है ठेकेदार जीप से ले जाता है शहर और शाम को घर भी छोड़ देता है बहुत अच्छा बेटा में हिनत किया करो जीवन के सही रास्ता यही है आपका आशिरवाद है अच्छा रेनू मुझे टेलीफोन करना है ठेकेदार को मैं अभी आता हूं आप लोग बाते कीजिए अब लोग तो बहुत दिलों दिले हैं मैं अभी आता हूं रेनू मैं और राधा तेरी ही बाते कर रहे थे अब तू आ गई है तो अपने घाने खुदी राधा आंटे को सुना दे बहन जी आज भी उन हाथो को याद करती हूं तो समझ है नहीं पाती हूं कि उस वक्त मुछ उसमें इतने हिमत कहां से आई थी ये शुदा जी से यही सब सुनने बैठे थी कि तुम आ गई मुझे याद है मैं गाउं में अपने माबाप और दो भाईयों के साथ रहती थी साधारन सा परिवार था पर सभी गाउंवाले कहते थे कि ये लड़की तो बहुत सुन्दर है सच में तुम्हारा रूप तो खिलता गुलाब है गुलाब नहीं बहन जी कनेर कहिए जिसमें सिर्फ कोरा रूप होता है सुगंध नहीं अगर इसमें पढ़ाई लिखाई रूपी सुगंध टाल देते तो सच मुझ गुलाब बन जाते बहन जी माबाप तो क्या पूरा गाउं ही ये कहता था ये ऐसा कौन है जो इसे देखकर ब्याकर नहीं ले जाना चाहेगा अच्छा फिर क्या हुआ महन जी यही रूप तो मेरे लिए ग्रहन बन गया वो कैसे एक दिन एक औरत गाउं में आई और आकर मेरी मा से कहने लगी कि शहर में उसका एक भतीजा है काफी पैसे वाला है बस शादी के लिए एक अच्छी सी लड़की चाहिए बस फिर क्या था पता ही नहीं चला कब उन खोली तो दुलन बनाकर मुझे एक बड़ी सी गाड़ी में बिठा कर विदा किया जा रहा था और बेन जी सच पूछे तो उस दिर मुझे भी उस गाड़ी में बैठ कर बहुत ही अच्छा लग रहा था फिर शादी होकर ससुराल के काउं में नहीं बेन जी गाउं नहीं एक बड़ा सा शहर था वो कमरा जहां लिजाकर मुझे बिठाया गया बहुत ही सुन्दर सजाया हुआ था पर वहां और कोई भी नहीं था तब मैंने उनसे पूछा क्या यहीं हमारा घर है तो क्या वो तुम्हारा ससुराल नहीं था मैं भी एहरान थी पर फिर भी खूंगा टो आपकी गाड़ी है और कली घर पहुंच जाएंगे फिर क्या हम दोनों ने खाना खाया और उसके बाद मैं वहीं बिस्तर पर लेट गई पता ही नहीं चला कब मेरी आँख लग गई शादी के रीती रिवाजों की वज़ा से दो चार दिन से ठीक से नीन नहीं आए थी ना अ सोचा कैसा घर है यह जहां ना तो कोई आदमी है ना कोई औरत तब मैं उठी और कमरे की रोश्णी देखकर इधर उधर टहलने लगी तो वहां पर तुम्हारा पती भी नहीं था कोई भी नहीं था पर मुझे धीमी धीमी आवाजे आ रही थी जब मैंने उन आवाजों की औ बढ़ना चाहा तो मुझे ऐसास हुआ कि वो तो दर्वाजे के बाहर से आ रही थी तब मैंने दर्वाजा खोलना चाहा पर मुझे पता चला कि वो तो बाहर से बंद था फिर मैंने दर्वाजे से कान लगा कर बाते सुनी चाहीं तब मुझे उस दर्वाजे में एक छोटा स जब मैंने उस छेट से आख लगाई तो देखा अर दूला राजा को अपने दुलान के बाल तुर्ण के बाल तरी बहुत है वो तुलान इसकी नहीं हम सबके यह हुँआ है जादी करके लाँ मैं अदेलन हैम सबके लिए बुल गया जो पीस हजार के नो इस जिव में मैने डाले थे। आख क्या के वीज़गा है? दसार ले लिए बुई ने शाधी करानी के और दसार शाधी में खर्च ओगे पीस हजार, बचा क्या? अरो पीस हजार है के? अरो मददा इस तो निचे रहा है.. मैं चाहिए उस लड़की को अपने साथ रखो यह पेच दूँँ आ यार तुम आपस में क्यों लड़ते हूं या जाना के पास चलते हैं जो कीमत लगाते हैं को टीक है यह यह ही ठीक है बढ़े शादी की मैंने दुरहन मेरी कीमत दादा क्यों लगाएगा है किमत लगाएगा कीमत ना दादा लगाएगा और ना तू कीमत लगाऊँगा मैं क्योंकि पैसे मैंने दिये हैं अचो अचो बताओ तुब है मैं समझ गई कि मेरी कीमत लगाई जा रही है मेरा तो रोम रोम काप उठा समझ है नहीं पारी थी क्या करूं कहां जाओं पता नहीं उस वक्त कैसे भगवान ने मुझे हिम्मत दी और मैं बाहर जाने का रास्ता डूनने लगी तब मैंने देखा कि दरवाजे तो दोनों ही बाहर से बंद थे फिर मैं बाहर निकलने का रास्ता डूनते डूनते एक खिर्की तक पहुंची तो देखा कि खिर्की जमीन से जादा उची नहीं थी बाहर गली में अंधेरा था मैं खिर्की से कूद गई शायद भगवान ने उस दिन उन्हें मेरी मदद के लिए ही भेजा था तो उस महिला के घर से तुम ये शोदा जी के हां कैसे आई रेनू कहीं तुम परेशान तो नहीं हो रहीं अरे नहीं नहीं भेन जी मैं तो जब ही उन अद्सोगा करती हूँ तो बस यही सोचती हूँ कि चीख चीख कर इस समाद से कहूँ कि लड़कियों को पढ़ाना भी उतना ही सरूर है जितना की लड़कों को अच्छा बताओ क्यों अब देखे ना भेन जी उस दिन गाड़ी के बारा घंटों के सफर में हम लोग कम से कम तीन बार रुके चाई पी, खाना खाया अगर मैं पड़ी लिखी होती तो कम से कम उन दुकानों के नाम के बोट तो पढ़ सकती थी ना अच्छा तुम बोट पढ़ लेती तो उससे क्या फायदा होता शायद मैं पुलिस की कुछ मदद कर पाती कम से कम इतना बता सकती थी कि किस रास्ते से गए थे जगे का नाम क्या था शायद उन गुंडों को पकड़वाने में मैं पुलिस की कुछ मदद कर पाती हाँ रेनू, पढ़ाई लिखाई तो हर तरह से जरूरी है पर देखिये ना भेन जी, मैं तो बिल्कुल काला अक्षर भेंस बराबर थी उस घर के आगे भी एक बोर्ड लगा था अगर मैं पढ़ी लिकी होती, तो मैं उसे भी पर सकती थी अच्छा, फिर क्या हुआ, फिर रात को तो उसी के साथ सो गई जब सुभे उठी तो पेटी, मैं सुभे प्रॉर शिक्षा के इंदर चले गई थी तुम सो रही थी न, इसलिए तुम्हें जगाया नहीं तुमने सुभे से कुछ खाया पिया नहीं होगा, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को ले आती हूँ जी, नहीं, बिलकुल इच्छा नहीं लेनू, तुम्हारा गाउँ जाना ठीक नहीं होगा वो गुंडे तुम्हें ढूंटे हुए वहां भी पहुँच जाएंगे तो फिर आप ही बताईए मैं कहां जाओं मेरी एक सहेली है वो समासुधारक है और वो एक प्रॉर शेशा के इंदर भी चलाती है मैं तुम्हें वहां जोडाती हूँ पर जब मेरे माबाप को पता चलेगा तो वो क्या सुचेंगे उसके तुम चिंता मत करो आज मेरा बेटा आने वाला है मैं उससे साथ लेकर तुम्हारे गाउं जाओंगी और तुम्हारे माबाप को सारे कहानी सुनाओंगी और वो चिंता मुक्त हो जाएंगे और हाँ, पीटा, तुम चिंता मत करो, वो बहन जी ही मुझे मौसी जी के पास लाएं, अगले दिन मेरे माँ बापू भी मुझसे वही मिलने आए, कितनी खुश हुई होगी न माँ, नहीं बहन जी, दुलन बना कर विदा की कई बेटी की ऐसी दुर्दोशा देखकर, मेरे अरे, वो कैसे ले जाते, उन्हें डर था कि कहीं वो दुबारा ना उसे वहां ले जाए, वो तो आते ही, क्यूंकि रिष्टा कराने वाली, तुम्हारी पड़ोसन, उनकी बुआ जो वहां थी, नहीं बहन जी, जब माँ बापू मुझसे मिलने आए, तो उन्होंने बताया क कि वो और तो राथी में अपना सारा सामान लेकर चली गई, किसी को भी नहीं पता चला कि वो आखिर कहां गई, तो क्या वो तुम्हारी गाउं की नहीं थी, नहीं बहन जी, पांच-छे महीने पहले ही यहां आई थी, और इतनी मीठी-मीठी बाते करती थी, कि सारे गाउं वाले उन्हें अपना सा समझने लगे थे, सच राथा, वो तो बहुत ही धोकेबाज और मकार ओरत निकली, बहन जी, वो तो चली गई, पर सब मेरे मावापू से पूछते थे, कि रेनु ससुराल से वापस कब आएगी, कब आएगी, जब मेरे मावापू को पता चला कि मेरे साथ क्या हुआ है, तो उन्होंने गाउं छोड़ने का फैसला कर लिया, पर मैं उनके साथ नहीं गई, क्योंकि मौसी जी की कहानी सुनकर, मैंने पढ़ने का पका इरादा कर लिया था, जो यहीं रहे कर हो सकता था, अच्छा रेनु, वो कहानी क्या थी, जिसने तुम पर ऐ खुशाली में बदल दिया, वो रचो, जिसके शादी में दहेच्छे कारण सारी खुश्या हम में बदल दिया, मौसी जी ने मुझे बताया, कि वो लड़की इतना पढ़ी, इतना पढ़ी, कि एगन वकील बन गई, और फिर एक बार उसका पाला उन्ही लड़के वालों से पढ़ा, तब उसने ऐसा बदला लिया, कि सीधे जेल की हवा ठानी पड़ी, हरे वा, कमाल कर दिया उस लड़की ने तो, मौसी जी की इस कहानी ने मेरे दिमाग पर इतना असर किया, कि मैंने पढ़ने की ठान दी, जब मैं मौसी जी के साथ पहली बार प्रॉल शिक्षा कें जा रही थी, तब सारे रस्ते यही सोचती रही, कि पताने कैसे पढ़ूंगी इस उमर में, शरम सी आएगी, पर जब मैं वहां गई, तो मैंने देखा वहां तो मुझसे भी बड़ी उमर की महिराए पढ़ रही थी, उन सभी को देखकर मुझ में चोश आ गया, और मेरा सच राधा, रेनु के पढ़ाई की लगन ने तो मुझे भी हैरान कर दिया था, जब कभी रात को निद खुलती, तो देखती, रेनु पढ़ती रहती थी, रेनु, तुम्हारी हिम्मत तो तारीफ के काबिल है, लेकिन फिर ये शादी, बहन जी, ये भी एक अजीब संजोग था, क्या संजोग था, मैं रोज मौसी जी के पास पढ़ने जाती थी, पर रात में लोट कर मैं मा बापू के पास ही आ जाती एक दिन हम लोग अस्पताल में किसी रिष्टेदार को देखने गए, जब मैं और बापू वाट से बहार निकल रहे थे, तब मेरी नजर कोने में पड़े पलंग पर गई, तो मैंने देखा कि उस पर राजन बहुत जखनी हालत में लेटा हुआ है, बस गुसे से मेरे कदम उसकी और भड़े, पर जब वहाँ जाकर उसे बात हुई, और उसने अपनी दुखपरी कहानी सुनाई, तो समझो जैसे पासा ही पलड़ गया, क्या पताया उसने, उसने बताया कि पैसे के लालच में वो उन तीनों के कुछ अकर में फस गया था, पर जब मैं वहाँ से हत मारा, और फिर उठा कर फैक दिया, अस्पताल कैसे पहुंचा, उसे तो ये तक नहीं मालुम था, फिर क्या था, पुराने गिले शिक्वे सब दूर हो गए, राजन की तो जैसे एक नई जिन्दगी शुरू हुई, धीरे धीरे वो ठीक होने लगा, फिर हमारे साथ ही घर गया, और अब तो आप देखी रही है, हम दोनों की एक खुशाल जिन्दगी है, सच में ये तुम्हारे नई सिंदगी है, दर्वाजा खुला है, आजाओ, कर दिया है बटी फून, जी मॉसी जी, रेनु चले, बहुत देर हो गई है, बेटा, जब तुम लोग आते हो, तो बहुत ही खुशी बती है, रेनु को कभी-कभी लेकर आजाया करो ना, जी बिल्कुल मॉसी जी, खाँ मॉसी जी, दस बार कहते हूं, तब जाके एक बार लाते हैं, देखो रेनु, मैं मॉसी जी की बहुत इस्त करता हूं, मेरे दिल में उनके लिए बहुत श्रद्दा है, अगर मॉसी नहीं होती तो, तुम कैसे मिलती हैं, बस बस, अब बहुत जादा मखन बाजी करने की जरुवत नहीं है, सुन ले रेनु की दुखबरी कहानी, कैसी लगी? रेनु, वाकई तुमने जिन्दगी में काफी उतार चड़ाव देखे हैं, आज इनसान का कितना चारित्रिक पतन हो चुका है, इसका अंदाजा तुमारे कहानी से लगता है, लेकिन गर इनसान में कुछ कर गुजरने की लगन है, तो वो जिन्दगी में क्या नहीं कर सकता? सच में, शिक्षा में वो ताकत है, जो इनसान को उसके जिवन में आने वाली कठिनाईयों से उबारने में सहायता करती है, तुमने मेहनत की, हर देखो, नतीजा सब के सामने है, अच्छा मौक जी, आप चलते हैं नहीं तो बहुत देर हो जाएगी, ठीके में कराएं अच्छा मौक जब भी वक्त मिलेगा हम जरूर है, क्यों? लगाते राख बरो चक्तर अच्छा मौक जब भी वक्त मिलेगा है उप लेवीके में सबस्केशलाइबस